Audio Jungle.
केतार प्रखंड अंतर्गत परसोडीह पंचायत के कधवन ग्राम में मां भगवती कॉसको क्रिकेट टूर्नामेंट क्लब का फाइनल मैच युवा क्लब सनपुरा बनाम बीएसएनएल रपुरा के बीच फाइनल मुकाबला खेला गया, जिसमें सनपुरा की टीम ने पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया। वहीं बल्लेबाजी करने का मौका रपुरा टीम को मिला। रपुरा की टीम बल्लेबाजी करते हुए सुदीप के छह छक्के एवं सुमित के चार चौके के बदौलत 16 ओवर में 8 विकेट खोकर 173 रन का लक्ष्य सोनपुरा टीम को दिया। सनपुरा की टीम ने महज 10.4 ओवर में अपने सारे विकेट खोकर 100 रन हासिल किया। लक्ष्य की पूर्ति नहीं करने की वजह से यह मैच सनपुरा की टीम हार गई। युवा क्लब रपुरा के प्रिंस पांडे को मैन ऑफ द मैच सचिव राकेश वर्मा के द्वारा दिया गया। वहीं man of the series club के अध्यक्ष मंजय यादव के द्वारा दिया गया। विजेता टीम को एक बड़े कप के साथ तीन हजार एक रुपये एवं उप विजेता टीम को एक छोटे कप के साथ एक हजार एक रुपये दिया गया। मौके पर मां भगवती कॉसको क्रिकेट टूर्नामेंट क्लब के अध्यक्ष मंजय यादव, उपाध्यक्ष उदय विश्वकर्मा, सचिव राकेश वर्मा, उप सचिव वशिष्ठ चौधरी एवं कमेटी के सभी सदस्य के साथ क्षेत्र के दर्शक मौजूद थे। गढ़वा की खबरें और इसके आसपास से जुड़े अनोखी कहानी के लिए Garhwa Drishti यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।